हालो फ्रांस कैसे हैं आप भड़िया मास्त रहिए वो राट अटेन्मेंट का मज़ा ले दे कई बार होता है कि हमें अपने शो में वो री एंट्री करानी पड़ती है जहां पे कहानी अधूरी छुट गई थी हम बात करेंगे स्टार प्लस के मोस्ट कोपूलर शो जहनक की जो इन ने नों एक नई कहानी रच रहा है ऐसे में सभी के मन में डर है कहीं जहनक जो है दोबारा पीछे तो नहीं चली जाएगी क्या अपने प्यार या फिर कहें पुरानी रिस्तों में उलज तो नहीं जाएगी या फिर जो इसकी जर्णी दिखाई जा रही है जहां वो एक नए रूप में ढ़ल रही है अपने सफने पूरे कर रही है या फिर अब नई जर्णी की दरफ आगे बढ़े है वैसे आपको बता दे इन्होंने जहनक की स्टोरी को बहुत ज़ादा खीचा है जहां पे शादी ट्रेक बहुत ज़ादा दिखाए गए उन ट्रेक को देखकर ही फैंस ने कहा कि अब हम तंग हो गए हैं जहनक में सिफ शादिया दिखाते हैं और शादी किसी की होती नहीं है ऐसे में अब लगर आए कि शादी का ट्रेक जो है नहीं दिखाएंगे अब जो है कहानी आगे बढ़ाएंगे ऐसे में जहनक लगातार फैंस के दिल में जंगा बना रहा है और जहनक के चहने वाले बहुत जा़ा है इसीलिए जो है जहनक लगाता तोब फाइप में बना आए ऐसे में हमें तो उमीदे ये भी है कि जहनक आने वाले टाइम में नंबर वन की पॉजिसन पे भी हो सकता है लेकिन यहाब बात आती है अगर वो जनक की स्टोरी में थोड़ा ट्विस्ट ना रहा यह लीना मांग के शो का है ऐसे में उनके शो काफी धमाल करते हैं वो पहली बार हिंदी टेलिविजन पे अपना शो लाई है जनक जो की लगाता तो फाइप में बनागा है अब बात आती है कि जनक में री एंट्री बहुत सारी देखने को मिल रही है उसी के बीच में पावर्फुल री एंट्री ओर लिए वो कोई और नहीं है वो संजे गांधी है जिन्हें आप जो हैं जनक के पिता के रूप में देख चुके हैं बले ही जहनक को नहीं पता है, लेकिन बहुती प्यारे जो हैं कह सकते हैं, पत्थक करते हैं, ऐसे मं जो है, सब को पता है कि वो जहनक के डैड हैं, लेकिन वो अबसेप्ट करने को तयार नहीं है, अब उनकी ईंट्री हो रही है, वजए इस पीख भी है, जहां पे वो काफी परेशान है ऐसे में वो दोबारा फाइनेस की वज़े से जहनक शो में री एंट्री हुई है और जो है नई कहानी रची जाएगी ऐसे में आप कितने एकसाइटिड है संजे गांधी की एंट्री से क्या वाकी ही जहनक को पता चल जाएगा यही थे जिन्होंने मेरी मा को अकेले छोड़ दिया था या फिर से कहानी घूम जाएगी कमेंट करके जरूर बताइए पाकी जानकारी के लिए लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है